गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा के क्यों आता है?
और तू हर बार हेलीकॉप्टर पे क्यों लटकता है?
हाँ, किसका ज्यादा बड़ा है एंट्री, कोई फर्क नहीं पड़ता है, चलो अभी।
तो फाइनली दोस्तों सुपरस्टार Akshay Kumar की फिल्म Sooryavanshi के पांचवें दिन के अपडेटेड कलेक्शन हम सभी के सामने आ चुके हैं और इसी के साथ Akshay Kumar ने इंडियन सिनेमा का एक और बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है और इंडियन सिनेमा के पहले ऐसे सुपरस्टार बन चुके हैं जिनकी फिल्मों ने लगातार 200 करोड़ का आंकड़ा पार किया हो। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि सुपरस्टार Akshay Kumar की one of the most awaited film Sooryavanshi, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पांच नवंबर को मात्र पैंतीस सौ बीस स्क्रीन पर ही रिलीज की गई थी। आज दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर पांचवा दिन है, जहां पर यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी कमाई करती हुई नजर आ रही है और आज इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया है और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर भी दोस्तों इस फिल्म ने 150 करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि Rohit Shetty के डायरेक्शन में बनने वाली इंडियन सिनेमा की one of the best cop action drama film Sooryavanshi, जिसके लीड में आपको बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay Kumar सर और ब्यूटीफुल Katrina Kaif नजर आई है। इन दोनों ने ही दोस्तों इस फिल्म में काफी अच्छा काम किया है और जबकि इस फिल्म में कैमियो के तौर पर Ajay Devgn और Ranveer Singh ने बेहतरीन काम किया है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन तो इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन ओपनिंग ली और लगभग बत्तीस करोड़ रुपए ऑल इंडिया ग्रॉस पर कमाए, जो कि दोस्तों एक तरह से आउटस्टैंडिंग कलेक्शन था। वहीं दोस्तों अपने दूसरे दिन और तीसरे दिन भी इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो बेहतरीन रहे। इस फिल्म का शुरुआती तीन दिनों का ऑल इंडिया नेट पर जो कलेक्शन रहा वो लगभग अठहत्तर करोड़ रुपए का रहा। ऑल इंडिया ग्रॉस पर दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती तीन दिनों में लगभग छियासी करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली थी। वहीं दोस्तों वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अपने शुरुआती तीन ही दिनों में सौ करोड़ के आंकड़े को पार कर चुकी थी। इसी के साथ दोस्तों ये film world wide box office पर Akshay Kumar सर के करियर की सत्ताईसवीं फिल्म थी जो कि सौ करोड़ के आंकड़े को पार कर पाई और Akshay Kumar सर दुनिया के पहले ऐसे सुपरस्टार बन चुके हैं जिनकी सत्ताईस फिल्मों ने सौ करोड़ के आंकड़े को पार किया हो। इसके अलावा दोस्तों सुपरस्टार Akshay Kumar की इस फिल्म का चौथे दिन के जो कलेक्शंस आए वो सभी को हैरान कर देने वाले रहे और सभी हेटर्स जो कि इस फिल्म को फ्लॉप बता रहे थे उन सभी की बोलती बंद हो गई। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि Akshay Kumar सर की इस फिल्म के जो चौथे दिन के कलेक्शंस आए हैं वो रहे हैं चौदह करोड़ इक्यावन लाख रुपए के, जो कि ऑल इंडिया नेट पर रहे। वहीं ऑल इंडिया ग्रॉस पर दोस्तों इस फिल्म ने अपने चौथे दिन लगभग सत्रह करोड़ रुपए कमाए हैं। इसी के साथ दोस्तों Akshay Kumar सर की यह film Indian net box office पर बयानवे करोड़ रुपए कमा चुकी है। All India gross box office पर एक सौ नौ करोड़ रुपए कमा चुकी है। वहीं दोस्तों ओवरसीज बॉक्स ऑफिस पर अपने शुरुआती चार दिनों में लगभग बत्तीस करोड़ रुपए कमा चुकी है। यानी कि दोस्तों Akshay Kumar सर की यह film world wide box office पर अपने शुरुआती चार दिनों में एक करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी थी। लेकिन अगर बात की जाए इस फिल्म के पांचवें दिन की, तो दोस्तों आज के इस फिल्म के जो अपडेटेड बॉक्स ऑफिस कलेक्शन अभी तक के आ रहे हैं वो सभी को हैरान कर देने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आज भी इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो डबल डिजिट का आंकड़ा आसानी से पार कर रहे हैं और बॉक्स ऑफिस पर आज इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो लगभग 12 करोड़ रुपए का आ रहा है। यानी कि दोस्तों इस फिल्म का इंडियन नेट बॉक्स ऑफिस पर जो कलेक्शन है वो 100 करोड़ रुपए का आज पार हो चुका होगा और Akshay Kumar की ये 15वीं फिल्म होगी जो कि 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर रही है। इसी के साथ दोस्तों superstar Akshay Kumar sir Indian cinema के इकलौते ऐसे सुपरस्टार बन चुके हैं जिनकी 15 फिल्में 100 करोड़ के आंकड़े को पार कर चुकी है। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर 27 फिल्में 150 करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी है। हालांकि दोस्तों सुपरस्टार सलमान खान की भी 15 फिल्में बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ के आंकड़े को पार कर चुकी है। लेकिन दोस्तों यहां पर वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस के मामले में Akshay Kumar ने सलमान खान, शाहरुख खान और आमिर खान जैसे बड़े सुपरस्टार्स को भी पीछे छोड़ दिया है। बताते चले दोस्तों आपको कि आज ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 104 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर रही है। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म लगभग 155 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर रही है। यानी कि Akshay Kumar सर की यह फिल्म जिस तरह का ट्रेंड अभी दिखा रही है उस हिसाब से दोस्तों ये film Indian net box office पर लगभग 210 से 220 करोड़ रुपए कमा सकती है। इंडियन ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर लगभग 240 से 250 करोड़ रुपए कमा सकती है। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन 290 से 300 करोड़ रुपए का हो सकता है। आपको दोस्तों क्या लगता है Akshay Kumar सर की इस फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन कितना होगा? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बॉक्स ऑफिस, बॉलीवुड और साउथ के अपडेट्स के लिए आपके अपने चैनल Review Bazaar को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।